Hello guys, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम Georgian Poetry के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। हम Pre-Raphaelites की वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Georgian Poetry 5 एंथोलॉजीज़ की सीरीज़ थी जो कि 1911 से 1922 तक पब्लिश हुई थी। एंथोलॉजी वो बुक होती है जिसमें ढेर सारे पोइट्स के वर्क्स साथ में होते हैं, यानी कि एक ऐसी बुक जिसमें काफ़ी सारे पोइट्स की पोएम्स हों उसे एंथोलॉजी कहते हैं। तो गाइस, Georgian Poetry 5 एंथोलॉजी की सीरीज़ है। इन 5 एंथोलॉजीज़ को हेरोल्ड एडवर्ड मुनरो ने पब्लिश करवाया था। इन 5 एंथोलॉजीज़ को हेरोल्ड एडवर्ड मुनरो ने ब्लूम्सबरी स्लम नाम की जगह पर मौजूद एक पोइट्री बुक शॉप से पब्लिश करवाया था। इन 5 एंथोलॉजीज़ के एडिटर एडवर्ड मार्श थे। जॉर्जियन टर्म सबसे पहले एडवर्ड मार्श ने ही यूज़ किया था। जब इन्होंने इन 5 एंथोलॉजीज़ को एडिट किया तो उन्होंने उसका टाइटल Georgian Poetry रखा। अब बात यह है कि इन एंथोलॉजीज़ का नाम Georgian Poetry ही क्यों रखा गया। इन एंथोलॉजीज़ का नाम Georgian Poetry इसलिए रखा गया था क्योंकि जब ये एंथोलॉजीज़ पब्लिश हो रही थी उस टाइम पर इंग्लैंड के किंग जॉर्ज फिफ्थ थे। तो गाइस, इंग्लैंड के किंग जॉर्ज फिफ्थ के नाम पर ही इन 5 एंथोलॉजीज़ का नाम Georgian Poetry रखा गया था। जिन जिन पोइट्स ने इन एंथोलॉजीज़ में पार्टिसिपेट किया था उन सभी को जॉर्जियन पोइट्स कहा जाता है। या ये कह सकते हैं कि जिन पोइट्स का वर्क इन एंथोलॉजीज़ में था वो सभी पोइट्स जॉर्जियन पोइट्स कहलाते हैं। Georgian Poetry में बहुत सारे पोइट्स ने पार्टिसिपेट किया था। Georgian Poetry में टोटल 40 पोइट्स ने अपना वर्क पब्लिश करवाया था। उन सभी 40 पोइट्स को जॉर्जियन पोइट्स बोला जाता है। उन 40 जॉर्जियन पोइट्स में से जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जॉर्जियन पोइट्स थे वो है Rupert Brooke, Ralph Hodgson, James Elroy Flicker, Lascelles Abercrombie, Walter de la Mare, W W Gibson, W H Davies and Siegfried Sassoon. In poetry books को लाने का आइडिया रूपर्ट ब्रूक ने दिया था। रूपर्ट ब्रूक ने काफ़ी सारे एफर्ट्स किए थे लोगों के अंदर पोइट्री के लिए इंटरेस्ट जगाने के लिए। 1912 में फर्स्ट जॉर्जियन एंथोलॉजी आई जिसका नाम Georgian Poetry था। ये फर्स्ट जॉर्जियन एंथोलॉजी 1911 से 1912 में पब्लिश हुई। इस फर्स्ट एंथोलॉजी ने लोगों के अंदर पोइट्री के लिए बहुत इंटरेस्ट जगा दिया।
इस Georgian Poetry में ज़्यादातर नेचर एंड रूरल लाइफ की थीम यूज़ की जाती थी, यानी कि इस पोइट्री के टॉपिक कुदरत और गांव की ज़िंदगी को एक्सप्लेन करते थे। Georgian Poetry का एक ही एम था कि वो नेचुरल चीज़ों को बहुत ही खूबसूरत तरीके से ट्रीट करें और पोइट्री में उतनी ही खूबसूरती के साथ उसे एक्सप्लेन भी करें। जॉर्जियंस ने गांव के एरियाज़ में खूबसूरती देखी और उन पर अच्छी पोएम्स लिखी। जॉर्जियंस ने सिर्फ नेचर का शांत पहलू ही देखा, इन्होंने कभी भी नेचर के खतरनाक पहलू के बारे में अपनी पोइट्री में नहीं बताया। जॉर्जियंस ने बचपन की मासूमियत को अपनी पोइट्री के लिए एक अच्छा टॉपिक समझा। जॉर्जियन सिर्फ अच्छाई ही दिखाते थे अपनी पोइट्री में, उन्होंने कभी भी उस टाइम के स्ट्रेस के बारे में अपनी पोइट्री में नहीं बताया। सिंपली हम ये कह सकते हैं कि जॉर्जियंस अपनी पोइट्री में ज़िंदगी का सिर्फ एक ही पहलू दिखाते थे। जॉर्जियंस माइंड में होने वाली टेंशन के बारे में कम जानते थे। अगर कभी ये टेंशन फील भी करते थे तो ये टेंशन को एस्केप कर देते थे। एस्केप यानी कि किसी चीज़ से निकलना। तो गाइज़, अगर ये जॉर्जियंस कभी टेंशन फील भी करते थे तो ये टेंशन से खुद को निकाल लेते थे, टेंशन को एस्केप कर देते थे। इसीलिए इन्हें एस्केपिस्ट भी कहा जाता है। ये टेंशन को एस्केप करके नेचर की पूजा में लग जाते थे। इन्हें कभी भी कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं लगा, बल्कि इन्हें हमेशा सब कुछ सिंपल लगता था। Georgian Poetry को बहुत ज़्यादा इनएक्सपीरियंस्ड एंड वीक पोइट्री समझा जाता है, यानी कि ऐसी पोइट्री जिसमें बिल्कुल भी अनुभव का इस्तेमाल ना किया गया हो, जो पोइट्री बिल्कुल ही वीक हो। Georgian Poetry को ऐसे इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसमें हमें लाइफ के सिर्फ एक ही पहलू के बारे में बताया जाता है। सो गाइस, ये होती है Georgian Poetry जिसमें लाइफ की सिर्फ अच्छी ही चीज़ों को दिखाया जाता है। I hope guys आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.